काबिनेट से आशाय सभी अभियर्थियों के थी अगर आपको बता देंगे तो लगतार पिछले जो कल के काबिनेट को छोड़ करके पिछले जो तीन काबिनेट हुई थी उसमें जार्खन के अभियर्थियों को साथ साथ कई सारे करमचारियों को खुशखबरी मिली थी एक इसके बाद राज्य में दिवाली हो ली पहले ही मनाते वे नज़र आये थे मगर कल के कैबिनेट से काफी सारे अभियर्थी जो है वो का नाखुष है काफी उदास है और जो उम्मीदे थी वो राजदानी राची के बारिश में कहीं न कहीं धुल गई कहीं न कहीं वो बह गई हमारे साथ सीटेट के अभियर्थी सूरज मंडल हैं हम लोग इनसे जानते हैं क्योंकि इनकी भी उम्मीदे थी कल के काबिनेट से कितनी उम्मीदे थी कल की काबिनेट से कहीं नगए पानी में भैग गई है थाइंक्यू मेडम आपने जो निरंदर हमें यह मंच दिया है कि बातों को रखने का इसके लिए बहुत बहुत आपको धन्यवाद देते हैं और राज के सभी उबाओं को और बहुत सारे जो जितने अवियारती हैं जो हमारे इस दुख तकलीप के साथ साथ रहें उन सभी को भी मैं कहना चाहता हूँ कि आप लोग भी लगे रहें और नवरात्र का टाइम चल रहा है जिस तरीके सा मना सकता है मनाईए हाला कि जो बात रहा आपने कहा कि कितनी उम्मीदे थी उम्मीदे मैडम बहुत ज़्यादा ही थी हमें और शुरू से हम उम्मीद रखे हैं और हम लोगों ने एक सपना देखा था कि एक दिन हमारा जो मांग है और निश्चित रूप से जो है सरकार मानेंगी और उसी सपने को लेकर के कल भी में गया था केबिनेट में ताकि सरकार कुछ अगर पहल कर रही है तो इसकी जानकारी हमें मिले और जिसके माध्यम से पहला था इसके लिए हम लोग कल भी गया थे लेकिन नहीं हो पाया चाहा गया आप सिक्षा विभाग गया थे क्या कुछ उनकी ओर से कहा गया आप लोगों को ले कर कि सीटेट अभी अर्थियों को कि अधिकार्ष प्रूंकर नहीं है और सचीब जो आएंगे तब ही इस पर कुछ आगे की कारवाई होगी तो इस तरीखे से हम लोग बादचीत जो है आगे बढ़ा रहे निरंतर हमारी परिक्रिया चल रही है बस में सरकार से बस एकी बात कहना चाहता हूं अभी कि सर पहले पिछले दिनों आप लोग ने तवारतोड जो है फैसले लिए बहुत सारे कारे आपने कि और कहीं सरकार संकट में भी लोग के बच्चे हैं अवयारती हैं और हम लोग जारकन के वैसे बच्चे हैं जो सीटेट उत्रिन हैं आप न्यूकती परिक्रिया आगे बढ़ाने जा रहे अभी और 26,000 बहुत बड़ी संक्या होती है और आज में लगा बहुत दिनों बाद ये बहार ली आने जा रही है छे साल से आपने परिक्षा जो आयजित नहीं कराई है जेटेट की जिसके चलते हम लोग परवावित हो रहे हैं और जो सेंट्रल गवर्मेंट है वो हर साल सीटेट की परिक्षा अगर हर साल दो बार लेती है और उसमें हम लोग सफल हो जाते हैं तो कुछ ना कुछ आपको इसके बारे में सोचना चाहिए क्योंकि आपने परिक्षा ली नहीं इसलिए हम लोग उसमें उत्रिन हो नहीं पाए आप अगर परिक्षा लेते तो हम लोग उसमें निश्चीत रूप से सपल हो पाते हैं क्योंकि सीटेट परिक्षा जो है भारत सरकार की सबसे कठीन सिच्छ पा सामिल कर देंगे तो इससे अच्छा ही ना होगा गुणवत्ता ही ना आएगी किसी तरीक से आपको नुकसान भी तो नहीं है ना तो यह आपका नेतिक दाइत भी बनता है अन्याई संगत भी है जन्यूइन मांगे भी है इस पर जरूर आपको गौर करते हुए सीटेट के पाएंगे और आप भाली करने जा रहे 26,000 सी चोकों की तो कंपेटिशन रहे कितना गया सर रहा तो गया बस दो विदारती एक एक सीट के लिए तो फेर कंपेटिशन भी नहीं हो पा रहा है आप उसे पांस-दाज सजार वैसे योग बच्चों को अगर सामिल कर देते हैं त सही ढंक से बच्चों को नहीं पढ़ा पाते हैं तो जारकन सरकार उसको लेकर के लगतार पहल कर रही है स्कूलों को सही करने का प्रयास कर रही है सिक्षकों को बहाल करने का प्रयास कर रही है मगर वो सिक्षक जो अपने आपको तयार कर रहे हैं सीटेट के माध्यम से तया अगला कदम क्या होगा क्योंकि कल की कैबनेट बीट गई और कोई खुश खबरी नहीं मिली अगला कदम क्या है अगला कदम हम लोग उमीद कभी नहीं हारते हैं हम लोग सिच्छक हैं इससे पहले अभी हम लोग छात्र भी है साथी में तो हम लोग संगर्स से नहीं भागते है संगर्स हम लोग जारी रखेंगे जिन माध्यों से हमारी बात सरकार तक सुनी जाएगी उन-उन माध्यों मतों को हम लोग पहुंचेंगे अवगत भी कराएंगे इसके अलावा हम लोग राज येस्तर पर भी व्यापक तरीके से अपनी जो है विदार्ती और छात्र और सिच्चक जो हैं भावी सिच्चक जो बनने वाले हैं और सभी एक साथ संगटित हो रहे हैं और उन सभी को साथ में ले करके निया यात्रा और गुहार यात्रा सिच्चा मंत्री को पावगत कराने कारी है फ्यूचर में हम लोग करेंगे आगामी दिनों में जब हम लोग को मौका मिलेगा इसका अभी चुकि नवरात्र चल रहा है दुर्गापुजा का समय है कारियाला भी बंद हो जाएंगे हाला कि हमारा दुर्गापुजा उतने ठीक अच्छे ढंक से इस इस पर विचार करते हुए जो नियाई संगत है जैन्यूइन मांगे है और इसमें कोई अर्चन बिल्कुल भी नहीं है इसके अलावा हाइकोर्ट में भी जज्जमेंट्स आये हैं बहुत सारा हिमाजल परदेश का है मैं आपको भी दिखाऊंगा इसके अलावा आपको निय किया जाता है बाकी विद्दार्तियों को इनके पास मौझूद है और इन सभी मुद्दों को ले करके यह मुलाकात का सलसला जो है वो जरूर शुरू करेंगे और सभी चीजें इन्होंने बना करके रखिए कि हां हमें क्या-क्या परिशानी है जो पेपर्स हैं जो लगतार पास मौझूद है आप देख सकते हैं किस तरीके से हाई कोट का फैसला है वो भी इनके पास है माचल प्रदेश का यह हाई कोट है और यहां पर सारी चीजें लिखी गई है और चुकि टेट की परिक्षा हर वश होनी है यह इस पर शूप से लिखा गया है और टेट की परिक लगतार यह अभियर्थी आंदोलन कर रहे हैं मुक्यमंत्री मंसुरेन से मुलाकात करने का प्रयास कर रहे हैं तो यह पूरी चीजें जो हैं इनके पास मौझूद हैं डॉक्यमंट्स रेडी हैं कि कोई भी पेच आने वाले समय में नहीं लगे उसके लिए पूरी तरीके से तैयार हैं तो 26,000 शिक्षकों की न्यूक्ति और उसमें सीटेट पर जो अभियर्थी हैं सफल अभियर्थी हैं उन लोगों को मेरिट के आधार पर एक्जाम में बैठने का मौका यह लगतार मांग कर रहे हैं अब देखना यह होगा कि आगे क्या कुछ किया जाता है कुछ कर एंग